सभी साथियों को मेरा नमस्कार। आई होप आप सभी लोग बेहतरीन होंगे और बेहतरीन तरीके से अपनी प्रिपरेशन कर रहे होंगे। आज हम इस वीडियो में 2023 में जो इंग्लिश क्वेश्चन पेपर हुआ है class 12th के अंतर्गत 316 जेड डब्ल्यू, इस क्वेश्चन पेपर में आपको सेक्शन बी यानी कि राइटिंग सेक्शन से आपको एक लेटर पूछा है। तो इस वीडियो में हम उस लेटर का सॉल्यूशन देखेंगे। तो साथियों आपका क्वेश्चन है, write a letter to the principal of your college requesting him to arrange co-curricular activities at regular intervals. अपने विद्यालय के प्रधानाचार्य जी को नियमित अंतराल पर सह पाठचर्या संबंधी गतिविधियों की व्यवस्था करने का अनुरोध करते हुए एक पत्र लिखिए। आपको जो पत्र लिखना है उसका आपको विषय दिया है to arrange co curricular activities at regular intervals, यानी नियमित अंतराल पर सह पाठचर्या संबंधी गतिविधियों की व्यवस्था करने हेतु। तो सबसे पहले साथियों आप आंसर लिखेंगे तो आपको लिखना होता है सेंडरस एड्रेस यानी भेजने वाले का पता। तो यहाँ मैंने पता लिखा है C three hundred six Devshri heights, यानी कि सी तीन सौ छः देवश्री हाइट्स। यहाँ आप ज़िले का नाम लिख देंगे तो मैंने लिख दिया है मेरठ। ये नंबर चाहें तो डाल सकते हैं, नहीं तो कोई ज़रूरी नहीं है। उसके बाद आपको लिखना है, यानी कि यह तो हो गया आपका सेंडरस एड्रेस यानी भेजने वाले का पता। उसके बाद आपको डेट मेंशन करना है तो आप लिखेंगे जुलाई 25 2023, 25 जुलाई 2023। कुछ भी आप डेट मेंशन कर सकते हैं, इससे कोई भी फ़र्क नहीं पड़ेगा। उसके बाद आपको एक लाइन का स्पेस देना है और वहाँ आप लिखेंगे रिसीवर एड्रेस यानी कि प्राप्त करने वाले का पता। तो सबसे पहले आप लिखेंगे टू यानी कि सेवा में। अब किसके लिए लिख रहे हैं, प्रधानाचार्य जी के लिए, तो यहाँ ये गलत मिसप्रिंट हो गया है, तो आप टू के जस्ट नीचे वाली लाइन में लिख देंगे the principal, to the principal यानी सेवा में श्रीमान प्रधानाचार्य महोदय। उसके बाद अपने विद्यालय का नाम लिख देंगे, तो यहाँ मैंने लिख दिया है एस डी इंटर कॉलेज। आप जो भी चाहें अपने विद्यालय का नाम लिखेंगे और जहाँ ज़िले से आप बिलोंग करते हैं वही लिख देंगे। तो मैंने लिख दिया है यहाँ मेरठ। इतने में आपको कोई भी समस्या परेशानी नहीं होनी चाहिए। उसके बाद आप लिखेंगे सब्जेक्ट, और सब्जेक्ट आपको क्वेश्चन में से ही देखने को मिल जाएगा, लेकिन इसे मैंने अपनी तरफ से थोड़ा सा संक्षिप्त कर दिया है। तो मैंने इसे लिख दिया है requesting for regular co curricular activities, यानी कि नियमित, नियमित सह पाठचर्या गतिविधियों की प्रार्थना करते हुए। आप चाहें तो इसे ऐसे भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। To arrange co curricular activities at regular intervals, यहीं से हो जाएगा आपका, ठीक है। तो आपको यह क्वेश्चन से ही लिखना है। उसके बाद लिखेंगे रेस्पेक्टेड सर या मैम, क्योंकि जो आपके प्रधानाचार्य हैं वह मेल भी हो सकते हैं और फीमेल भी, यानी प्रधानाचार्य भी हो सकते हैं या प्रधानाचार्य भी हो सकती हैं। तो इतना आप प्रिंसिपल के लिए सेम रखेंगे, केवल आपको यहाँ सब्जेक्ट चेंज करना है साथियों। आप चाहें तो इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और आगे आप लिखेंगे, I am writing this letter to express my concern about the lack of co-curricular activities in our college. मैं यह पत्र हमारे कॉलेज में सह पाठचर्या संबंधी गतिविधियों की कमी के बारे में आ, अपनी चिंता को व्यक्त करते हुए लिख रहा हूँ। And request that regular co-curricular activities be organised for the students. और मैं यह प्रार्थना करता हूँ और मैं यह प्रार्थना करता हूँ कि छात्रों के लिए नियमित सहपाठचर्या गतिविधियों का आयोजन किया जाए। तो पहले पैराग्राफ में आपने इतना लिखा, I am writing this letter to express my concern about the lack of co-curricular activities in our college and request that regular co-curricular activities be organised for the students. मैं यह पत्र हमारे कॉलेज में सह पाठचर्या संबंधी गतिविधियों की कमी के बारे में अपनी चिंता व्यक्त करने के लिए लिख रहा हूँ और अनुरोध करता हूँ कि छात्रों के लिए नियमित सह पाठचर्या गतिविधियों का आयोजन किया जाए। इसके बाद अगले पैराग्राफ में लिखेंगे, co-curricular activities are essential part of the overall development of a student. यानी कि जो सह पाठचर्या है या सह पाठचर्या संबंधी जो गतिविधियाँ हैं वे एक छात्र के समग्र विकास का एक अनिवार्य हिस्सा हैं। And they provide a platform for students to showcase their talents, enhance their skills and develop their personalities. और वे छात्रों को उनकी प्रतिभा दिखाने और उनके कौशलों को बढ़ाने और उनका जो व्यक्तित्व है उसे विकसित करने में भी एक महत्वपूर्ण मंच प्रदान करते हैं। आप चाहें तो इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं साथियों। और उसके बाद आगे आप लिखेंगे, हाउएवर आई हैव ऑब्जर्व्ड, हालाँकि मैंने देखा है, that our college does not organise co-curricular activities at regular intervals. हालाँकि मैंने देखा है कि हमारा कॉलेज या हमारा विद्यालय नियमित साक्षात्कारों में सह पाठचर्या संबंधी गतिविधियों का आयोजन नहीं करता है।
और आगे आप लिखेंगे and this has resulted in a lack of opportunities for students to participate in these activities. और इसके परिणाम स्वरूप छात्रों को इन गतिविधियों में भाग लेने के अवसरों की कमी हो गई है। यानी कि और इसके परिणाम स्वरूप छात्रों को इन गतिविधियों में भाग लेने के अवसरों की कमी हो गई है। आगे आप लिखेंगे I am confident, मेरा विश्वास है, दैट विद योर सपोर्ट, एक मिनट ये रह गया है आपका paragraph. I believe that these activities will not only help the students to develop their skills and interests but also foster a sense of community among them. I believe, मेरा मानना है या मेरा विश्वास है कि ये गतिविधियाँ न केवल छात्रों को उनके कौशलों और रुचियों को विकसित करने में मदद करेंगी, बल्कि उनके बीच समुदाय की भावना को भी बढ़ाने में मदद करेंगी। I am confident, और मुझे विश्वास है, दैट विद योर सपोर्ट, कि आपके समर्थन से अवर कॉलेज कैन बिकम, हमारा विद्यालय बन सकता है, a more vibrant and dynamic, यानी कि एक अधिक जीवंत एंड डायनामिक और गतिशील प्लेस माने स्थान फॉर स्टूडेंट्स, छात्रों के लिए, टू लर्न, सीखने के लिए, एंड ग्रो, और आगे बढ़ने के लिए। I am confident that with your support our college can become a more vibrant and dynamic place for students to learn and grow. मुझे विश्वास है कि आपके समर्थन से हमारा विद्यालय छात्रों के सीखने और बढ़ने के लिए एक अधिक जीवंत और गतिशील स्थान बन सकता है। Thank you for your attention to this matter. इस मामले में या इस मामले पर आपका ध्यान देने के लिए धन्यवाद। And I look forward to your to your positive response. और सकारात्मक प्रक्रिया के लिए मैं आपका जो दृष्टिकोण है उसका इंतज़ार कर रहा हूँ। इसके बाद नी, नीचे लाइन में आप लिख देंगे योर्स ओबीडियंटली और नीचे लिख देंगे उसके X Y Z. Yours obediently और उसके नीचे एक्स वाई जेड। तो वीडियो कैसा लगा साथियों कमेंट करके एक बार अवश्य बताएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.